वार्णक्रिफकार में हमारे साथ इसे और शिलाई से पहनी वार कहाने इनके पुताजी मंत्री ने आद पहनी वार इनके सबुटन वो मंत्री बनने का मौका मिनाज श्रीहाश्वर्जन चवान जी सम्मादिक हमारे लेडिकवा शेक्तर से बधायक और आजादी के बाद भी पहली बार इसको उपादक्ष कित्की स्पीकर बनने का समयधानिक पत्मिला मान्य श्री विने कुमार जी इस शेक्तर के बधायक और हमारे शोटे भाई श्री अजेस लंकी जी हमारे कॉंग्रेस के परत्याशी सम्मालेट श्री करमेश जंग जी इस शेक्तर से फूरब गधायक आजेबादों जी जिना कॉंग्रेस कमेटी के अद्याक्ष हमारे नन्द पर्मार जी बुलोव कॉंग्रेस कुमेटी के अध्याश ग्यान चौदरी जी, हमारे अस्केर अली जी, मिदेशक जुगिंद्रा बैंक, शिर्मती नसीमा वेहिकरम जी, मिदेशक खाद्यपूर्ती मिकम, नासीर रावद जी, पूरव PCC सदस्या, बिरिजाश ठाकूर जी, PCC सदस्या, र देश कॉंग्रेस कुमेटी के परवक्ता और रुपिंदत हागुर्जो की अत्रिक्त महादिवक्ता कॉंग्रेस है, सीटा राम शर्मा जी, ब्लोग कॉंग्रेस अध्याक्ष, अश्मिनी शर्मा जी, ब्लोग कॉंग्रेस अध्याक्ष, कमला चोवां जी, पूरव जिला पर प्टदिकारी, NSUIE प्टदिकारी, मर्चवर्बि राजमान, हमारे साथी विशोवदाज्चो भान जी, तुपिंदर जी, सभी सम्मानित, इकवाल जी, इप्टबी, शिवराज, यूद्ध कॉंग्रेस के वारे चनल सेक्टि शिवराज जी, सम्मानित, NSUIE, यूवाज कॉंग सभी पदादिकारी, पत्तरकार बंदोग और दूर द्राज के शेक्टर से आए, मेरे सभी सहपाथी, हमारे यूवाज कॉंग्रेस के, NSUIE के सभी पदादिकारी, पिचैतों के परदान और आब्दा पर्माबत परिवालों के सदस्या, एक वरश पहले हमारे चब में कॉंग और मुझे पहली वार जब जीवन में मुख्य मंत्री बनने का मौका मिला, उससे पहले मैं कभी जीवन में मंत्री भी ने रहा था, तो सबसे पहले सवाल आया कि परदेश को कैसे चलाना है, सबसे पहले, पहले ही दिन मेरे पास जब पैसों के मामले में आंकडा रखा गया, राजस्था के मामले में आंकडा रखा गया, तो ये पाया कि हमाचल परदेश की वित्यस्तिती ठीक नहीं है, और परदेश आर्थिक पधाली के दौर से गुजर रहा है, मैंने कहा, कि ऐसी स्थिती क्यों बनी, उन्होंने कहा, कि पिछली कई सालों से, हमने अपने राजस्था की तरह ध्यान नहीं दिया, और हम सरकार एक कर्ज पर कर्ज लेकर चलाते नहीं, मैंने उन्होंसे पूछा, ये तो पॉंगरेस की सरकार आगे है, अगर भारतिय जनता पार्टी की सरकार आती तो क्या करती, वो तो अपने आपको डवल इंजल की सरकार कहते थे, के इंदर में उनकी सरकार थी, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने 2023 में 14000 क्रोड पे का कर्ज ले रखा था अब अगले दिन्चारे के काम करने के लिए और सरकारी करमचारियों को और अधिकारियों को बेतन देने के लिए भी हमारे पास पैसा नहीं था उन हालात को हमने समझा और उस पहले दिन से मैंने प्रंट किया कि हम हमाचल परदेश को आतम नेवर हमाचल परदेश की होने जाएगे आखलन आया हमारी आए सौर प्या है खर्चा 170 प्या है तो 70 प्या तो हमें कर्च उठाना ही पढ़ रहा है लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी हमने खाए कि जब वो अगर उटी भी सरकार आती वो भी कर्जा उठाते तो आज इन चुनोतियों का सामना करने के लिए हमें भी कर्जा उठाना पढ़ा लेकिन ध्याय हातम नेवर हमाचल की तरफ था दीरे दीरे मैंने पहला बजट प्रस्तुत किया और पहले ही बजट में हमने अपनी दिशा तै कर दी उस बजट में आतम नेवर हमाचल की नीब रखी गए और आज एक बरश बात मैं दावे के साथ क्या सकता हूँ कि आने वाले चार साल में 2007 तक हमाचल परदेश आतम निर्भृता की तरफ बढ़ेगा और आने वाले 2032 तक हमाचल परदेश हिंदुस्तान का सबसे समृत शाली और अमीर राज्या हो और जब तीन इत्यासिक फैंसले हमने किये एक वरश में हमने एक वादा किया था अपने सरकारी कर्मचारियों को सरकारी अधिकारियों को जिनोंने हमाचल में बग्यास की गाता लिखी है कि हम उन्हें समाजी सुरक्षा मुहिया करवाएंगे क्योंकि कोई भी स्कूल बना कोई भी स्जियम का कारेला बना इसी का कारेला बना सडक बनी पानी की पीने की योजनाय आपके घर तक पहुंची उसमें कहीं न कहीं सरकारी करमचारी और अधिकारियों का योगदार है और उस वादे को पूरा करने के लिए जब हमारी पहली कैबलेट बनी मेरे साथ ही आश्वर्दन चुहान जी हम सब लोग विश्यव द्याला में कठे पड़े हैं साथ में थे हमारे पास कहा गया कि अगर आप इन सरकारी करमचारी और अधिकारियों को ओल्ड पेंशन स्कीम देंगे तो साल में एक हजार क्रोड रुपे का आर्थिक बोज पड़ेगा फिर हमने कहा कि क्या सरकारी करमचारी और जो अधिकारी है उनका समाजिक सुरक्षा मिलनी चाहिए कि ने मिलनी चाहिए जब एक हजार क्रोड रुपे आने वाले साल में हम पर पड़ेगा हमने दिल इच्चे किया कि जो बड़ापा है उस बड़ापा में समाजिक सुरक्षा मिलनी चाहिए एक अशोड इंकम मिलनी चाहिए और 9000 ग्रोड इन सरकारी करमचारीों का के अंगर सरकार के पास NPA के रूम में पड़ा है और मुझे खुशी इस बात की है कि हमें सरकारी करमचारी और अधिकारियों को अर्था आर्थिक बढ़ाली के बाद भी उन्हें ओर्ड पेंशन स्कीम दी जिसे आज हमने लागू किया इस लेमी किया कि हमें इसे रालीटिक बोड चाहिए जिनाफ तो खतम हो चुके थे और चुनाफ खतम होने के बाद हम यह वहाद हम कहते हैं कि चार साल बात पूरा करेंगे क्योंकि हम चुनकर तो पांग साल के लिए आ हैं लेकिन मेरे मन में एक विश्वास था क्योंकि मैं भी सरकारी करमचारी का बेटा हूँ मैंने सोचा जो बचारे अभी रिटायर होंगे उनको क्या मिलेगा और आज जो विश्वास रिटायर हुए हैं जिने एनपीए के रूम में 27,25 अपे मिलते थे पांसो के क्रीब सरकारी करमचारी जो रिटायर हुए आज 25 से 30,000 प्याप पर मन्थ ओर्ड पेंशन स्कीन के रूम में प्राफ कर रहे हैं ये पहला एक यासिग मिन ने था इस से 33 मिनने के बाद शबत ग्रैंट समरों के समय एक रिवाज है कि हम सचवाल्या जाते हैं सारे सरकारी करमचारी अधिकारी सचयाल्या में उनका स्वालिक करते हैं मैंने उस विदुस्ता को परिवर्तन किया और मैं उन बच्चों के पास किया जो बच्चे अपनी माता को खो चुके थे अपने पीता को खो चुके थे वो अलात हो चुके थे कई बच्चे ऐसे भी थे जो अपने चाचा जी के पास रहते थे अपने मामा जी के पास रहते थे पढ़ने में तेज थे लेकिन अधिक पढ़ना सके उस दूसरा त्यासिक में हमने ये किया कि जो भी बच्चा अपनी माता को खोच चुका है जो भी अपने पिता को खोच चुका है उनको सरकार स्टर अप दिस टेंड का दर्जा देगी सारा खर्चा सरकार अपने मावप पर बाहन देगी उसके लिए विधान समय में पहला हिंदूस्तार का सबसे पहला कानून विनाया जो उस कानून के माद्याम से 4,000 अनात बच्चे چाए वो चाहचा जी के पास रह रहे है नात आश्रम में रह रहे है उन्हें उनका सब पढ़ाई का करचा सरकार उठा द analogy उस कानून के तैत उन बच्चों को क्या मिल रहा है अगर आपके गौव में भी कोई ऐसा बच्चा है जिसने अपनी माता को खो दिया, पिता को खो दिया हमने उसकी भावना को गदर की है अगर वो आगे पढ़ना चाहता है प्लस्कू के बाद कॉलिज में जाना चाहता है MBBS की पढ़ाई में स्लेक्ट हो जाता है IIT की पढ़ाई में स्लेक्ट हो जाता है पूरी प्रीज सरकार मुहिया करवाएगी पूरा हुस्कल का खर्चा सरकार मुहिया करवाएगी और चार हजार प्याँ क्योंकि तब उस कॉलिज में जाएगा तो पॉकिट मनी के लिए भी पैसा होना चाहिए हमने चार हजार प्याँ पैसा उसके हर महीने पॉकिट मनी के लिए रखा तो ये समाज के उन व्यक्तियों की आवाज ये सरकार बनी जिनकी आवाज नहीं थी ये दूसरा हमरा त्यासिक निम्ने था आग चार हजार बच्चे पिएसटी भी करना चाहते सरकार की तरफ से उन्हें पूरी भुठीस मिलेगी पोस्टिर का खर्चा मिलेगा चार हजार प्या पॉकेट में मिलेगी और जब उनकी शादी होगी शादी के लिए भी दूलाग प्यास सरकार के तरुब से अपलब्द होगा किसी के पास अगर घर के लिए जगा नहीं है तीन विश्वे सरकार पहुंजिया करवाती है अनात बच्चों भी कोई वाज नहीं होती सरकारी करमचारियों की वाज हो सकती थी किसान अंदोलन कर सकते थे वो रोजगार युवा रोजगार मांगने के लिए अंदोलन कर सकते थे लेकिन ऐसे समाज में व्रक्ती जिनकी कोई भावाज नी थी उस आवाज को इस सरकार ने सुना कि इत्यास की सबसे बड़ी आपदा इस परदेश में आई और आपदा के समय मैं खुद कुलू में जहां भाड़ी तवाई हुई घर उजड़ गए एक छोटा सा आशाना बना हुआ था एक गरीब आदमी का वो उजड़ गया कई मौते हो गई 500 के क्लीब लोग हमें छोड़ कर चलेगे रात को अपने घर में सोवेवे थे सुबा रहासा गीरा वो हमको सब को छोड़ कर चलेगे मैं ऐसे ऐसे स्थानों पर गया मैंने उस पीड़ा को सहा मैंने उस गर्द को देखा और मेरे मन में आया कि इनके घर बसाने है जो तिनका तिनका जोड़ का अपना घर बनाया है हमाचर में कोई बड़ा धनवान नहीं है बड़ी मुश्किल से एक घर बनाता है चाहिए वो सरकारी करमचारी है अधिकारी है जब वो घर उजग आता है उसके मन पर क्या पीती होगी उस दृष्टी से हमने उनके भाव को समझा और जब मैंने देखा पुरे परदेश में जब हमारे पास राप के दो दो बज़े तक हम बैठके करते रहे अब क्यूं कर रहे थे ये रापके 11 वजे दो बज़े बैठके कि हम कुछ ना कुछ हल में काने 13,000 घर आशिक रूप से दस्ट होगे 4,000 परिवारों के घर पूरी तरह उजड़गे अब उनको बिसाने की बाद है और जो बीजे पी के मेता थे वो आपदा पड़ रही है साथ जलाई को आपदा आई 14 अगस्त की आपदा में एक ही दिन में हमाचल के त्यास में कभी ऐसा नहीं हुआ था एक ही दिन में 51 लोग अपनी जिन्दगी छोड़ दर चले एक ही दिन मैंने 15 अगस्त को कुलू जाना था लेकिन पता लगा कि आए दिन आज यहां भी बाद में मौत होगी आँ लासा गिने से मौत होगी जब ये दर्द हमारे सकार के सामने लाया गया हमने फैसला कि इस चुनोती का हमने सामना करना है और चुनोती में उसालत में जहां जेम में पैसा नहीं है पर भीड निश्कता है कि इस चुनोती से कैसे लड़ना है बीजेपी के लोगों से यह सवाल पूछना चाहिए जब पूरे आपदा आ रही थी आप लोग विदान सवा सेशन बलाने की बात कर रहे थे मार बार ये कहने देखी विदान सवा सेशन बलाईए मैंने का विदान सवा सेशन हम बलाएंगे लेकिन इस समय अगर हम विदान सवा सेशन बलाएंगे तो जितने पूलिस के करमचारी पूछारे अधिकारी आपदा से निपने में लगे हुए है वो सब विदान सवा की सुरक्षा में लग जाएंगे जितने अधिकारी कर्मचारी जो है जो आपदा से बिंटने लगे हैं वो सब प्रश्णों का उत्तर देने में लग जाएंगे फिर भी हमने विदान सवा का शैशन बुलाया विदान सवा के पहले ही दिन इन लोगों ने पस्ताव लाया हमने भी अपनी सरकार की तरब से पस्ताव लाया और उस पर चर्चा हुई यह कहा गया कि इस आपदा के समय हमाचर में अगर कॉंग्रेस की सरकार है तो जो भारतिय जिर्टा पार्टी के मेता हैं इनको जिबूलने का अधिक मोका दी दिये तीन दीन तर पैस चली और उस संकल्प में ये बात थी कि जो आपदा परवावित परिवार है उनके अपस्ताव पारित होना था और के अंदर सरकार को जाना था वो संकल्प पार्टी जंता पारित के मेता हमायचर परदेश में आपदा परवावित परिवारों के उस पस्ताव में आपदा रात राशी के लिए खड़े नहीं हुए बेखे रेग, हमने उस पुस्ताद को بारिट किया मैं डेश के पुर्दान मंतरी से मिला मैं डेश के ग्रेव मंतरी से मिला मैं भारती जंदा-पार्टी के रास्थय मिला और ये ए spé लोज किया कि आप हमारी इसने मज़द कीजिये जब सब तरुख से हार गया मैंने फैसला किया कि इन आपदा परवावित परभारों के पास मुझे खड़ा होना है और हमारी केमरेन ने फैसला लिया हमने बजट कट किया सडकों का बजट कट किया रोडों का बजट कट किया लेकिन हम आपदा की चुरोती से निपने के लिए यूद की तरह काम कर रहे थी आपने देखा होगा सेव सीजन सब रहा था सड़के अबरूत थी लेकिन कहीं से आपको ये ख़वर नहीं फसल नहीं स्टोरी थी कि कहीं सड़कों के कारण नुक्सान पहुंचा और हमने 4500 प्रोड पे का आप दारहाथ पैकेज दिया कि अपने स्रोतों से आप दारहाथ पैकेज दिया कि बजट कट किया कि क्योंकि बजट में आपका अनुमान होता है और जब हमने आपदा को आपदा परवावित परिवारों के नियम देखें तो पूररी तरह मकाम नस्थ होने के लिए कि इंदर सकार की नियम भी है यही राज्य सकार के भी नियम थे अब देड़ लाग रपे आप पूरी तरह नस्थ होने वाले मकाम को मिले अगर अगर अब देड़ लाग रपे में तो एक बात्रूम भी नहीं बनता है मैंने पैसला किया मेरी कैमने के साथियों ने पैसला किया इन नियमों को बदलना पड़ेगा और हमने आम आदमी के लिए ग्रीव आदमी के लिए नियम बदले डेड़ लाग आदमी के अंदर सरकार के द्वारा मिलता है हमने बढ़ा कर वह राशी साथ लाग रप्या कर दी यही नहीं है उसके साथ उसको कहा कि वह एस्डियों के पास जाएगा आएपिस के पानी का कुनेक्शन भी मुफ्त में कर दिया विजली का कुनेक्शन भी मुफ्त पर कर दिया स्मिंट की बोरी विए 288 पेप्रती बैट के साब से बिलेगी ये उसके बाद हमने ये भी कहा कि जो क्राएं के मकान में लहना चाहता है उसको 30 मार्श 2024 तक शहर में रहने के लिए 10,000 प्राएं मिलेगा गों में रहने के लिए 5000 प्राएं मिलेगा और गैस का चुला भी फ्री मिलेगा और छे मीने खाना भी इसको फ्री मिलेगा ये सरकार का 30 राट्या से क्मिन नहीं था स्वेडल सीट सरकार का फिर जो आशीक रूप से जो घर गिर गए उनको सिरुप 65 रुपया मिलता था हमने उसको भी बढ़ा कर एक लाट रुपया किये तो ये तीन फैंसले एक साल में हमारी सरकार ने किये वो भी उस समय जब हमारे परदेश की आर्थिक स्थिकी ठीक नहीं मारतिय जंता पार्टी के नेताओं से ये पूछना चाहिए क्या कोई एक नेता इनका कोई क्या कोई एक नेता इनका इनी की सरकार है के इंदर में ये आज़स आपदा परवावित परिवारों की सहता के लिए मिला ये आपदा इत्यार बड़ी आपदा है जहां साड़े 500 के क्रीब लोग हमें छोड़कर चलेगे जहां तेरा हजार अर्शी कृप से नस्ट होगे और चार हजार घर पूरंतिया नस्ट होगे एक भारतिय जनता पार्टी का रास्तिया लेतर तब से मिला कोई लेता बार्तिय दिलता पार्टी के विधायंगार के नेता जहराम ढापुर जी से बुछना चाहिए क्या क्या भी दिले मंतरी से मिले कि हमें नहीं आपदापायोट प्रभावित परिवारों के साथ तो खड़े हों नहीं मिले क्योंकि ये सिरफ गोड़ की राद्यपी करना चाहते हैacht कि हमने कि जग्री मदद करके यह सुन देना चाहां कि हमारी में देयाउ हरे ड़ी गूरी के साथ खड़ी है जिस पर कभी मिधि कोई वसीवत साथ हो घगी हमारी सुक्त कन्य उनके बच्चे डॉक्टर बन जाते हैं, इंजिनेर बन जाते हैं, कई सरकारी करमचारियों के बच्चे होते हैं, उनको पास फ्रीज देने के लिए पैसे नहीं होते हैं, हमारी सरकार ने इस आर्थिक बधाली के बाद और एक फैसला किया, कि जो भी लोग पढ़ना चाहते हैं, उन्हें 20 लाग रुपे का लॉन एक प्रतिशत इंटरस्ट पर मिलेगा, ये सरकार, किसी के दर्वाजे पर जाने की जुर्त नहीं है, अभी गल और पर्सू जो मैं दिन्ली में था, तो मैं हमाचन के अधिकार माग रहा हूँ, रेणुकाँ डाम की बात आई, वि ले जी ने हमसे बात उठाई, कि रेनुका डैम के लिए एकत्रे सालों से काम चल रहा है कहां से पैसा आएगा मैंने दिल्ली के मुख्य मंत्री से बात की दिल्ली के केंद्रिय मंत्रियों से बात की और हम जल्दी रेनुका डैम का कारे अभी शुरू करने वाले किशाउं की बात आई कहा कि पानी को मिलेगा और पैसा कौन देगा भारिष को का हमें क्या फैदा होगा हमें भी बिताइए कहते जो बिजली बनाएंगे उसके पैसे आप देंगे मैंने वाला हम पानी नहीं देंगे अगर आप हमारे को भूखते हैं जिनको प्यास लगी है उसकी प्यास बुजाने के लिए तो केंदर सरकार 90-10 के रुजार दे रही है और हमसे पैसे ले रही है ये तो नहीं माना जाएगा कि अगर बिजनी बनाने का खर्चा केंदर सरकार या हर्याडा की सरकार देगी हम उन्हें उसकी पर्मिशन देगी तो ये काम हमारी सरकार चाहरी क्योंकि आतम दिल पर हमाचर के लिए हमें अपने जो रिसूर्स है उसको शोशनी होने देना पिछली सरकार के उती बारती दंता पार्टिक के लिए हमारे बास कर में आरके सिंग इसे मिलें मैंने उसे कहा पावर मंत्री है पूरे ओपिसर्स की टीम गई मैंने उसे कहा कि कम से कम हमारे पास पानी जो है उसका मुल्य तो दीजिए जो बारा परसंट प्री रॉयल्टी मिलती थी पिछली सरकार ने वह भी मना कर दी कि हम नहीं लेंगे कि इन्वेस्टमेंट होगा किसी का इन्वेस्टमेंट ना रोजगार मिलता है बड़े बड़े द्योग पत्यों को फैदा हो जाता है हमने सुनी लूरी दोना सिंद्ध पावर प्रोजेक्ट में जो तीन पावर प्रोजेक्ट है हमने कहा कि हम उसको पेक ओबर करेंगे अगर आप बारा परसंट हमें प पैसा है कि हम कभी यह सोच के चले कि आज हम सक्ता में हैं और पांच साल हम अराम से बड़ी बड़ी गाडियों में घुमें और सप्ता का अनंद उखाए और पांच साल बाद देखा जाए कि कौन चुनाब जीता है तो इस दिरिश्टी से हम हमाचल की जंता के साथ धुका कर रहे हैं हमें हमाचल को अपने पौंपर खड़ा करना है युवा की जो भविश्या की फीड़ी है जो युवा है उनको एक दिशा देनी है ताकि हम आतम में पर हमाचल की और भी बढ़ सके इसलिए हमारी सगार काम कर रही है इस शनाए शनाए रेलुका जो विट रास की शेक्तर के लोग हम से मिलने आए हमने कहाँ कोई कानून लागू होने से पहले सपष्टी करना चीए जो अनुसूची जाती के लोग किया उनको एंक्लूड किया जाए क्या कोई सपस्ष्टी जैसे इस फश्टी करनाया हमने बारा घंटे आए हाटी समदाये को आश्टी का दर्जा दे दिए वो रामिती कर रहे थे और आगे भी रामिती करें तो क्योंकि एस्टी का तर्जा मिलने के बाद रोजगार के अफसर भी तो मिलने चाहिए और रोजगार के अफसर मिलने के लिए सरकार के पास धन चाहिए धन हमने एक